नमस्कार दोस्तों मैं डाक्टर रतनेश आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल बीएनेस होम्योपैथी पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कंबिनेशन 26 इजी पार्टुरीशन इस तवा से होने वाले लाब इसके डोज और उप्योग के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का इस वीडियो बहुत ही खास बहुत ही नालेजबुल है तो वीडियो को पूरा लास्तर देखें और मेरे साथ चैनल पर बने रहें पर वीडियो शुरू करने से पहले एक निवेदन चैनल पर नए है पहली बार आए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें साथ ही बेल आइकान को भी जरूर दबा लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहें दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं हमोमेशा मेशा मिलती बायो कम्विनेशन 26 इजी पाल्टुरीशन के बारे में दोस्तो होम्योपैथिक मेटसिन बायो कंबिनेशन 26 इजी पाल्टुरीशन सामान और सहज प्रसो और प्रसो के दोरान के दर्द को कम करने की बहुत ही खास होम्योपैथिकी बेहद इफेक्ट्व बायो कंबिनेशन मेटसिन है यहदवा प्रसो के दोरान होने वाली प्रसो पीड़ा से राहत दिलाता है और आसान प्रसो को बहावा देता है मा के स्वास्थ में सुधार कर बच्चे के विकास में सहायता करता है यहदवा नए उद्गो ब्लड और हद्डियों का विकास नए रख्तकोशकाओं की आपूर्त और सरीर में कैल्सियम का पोसल भी करता है इसके साथ ही साथ यहदवा गर्भा से छेत्र में दर्द दबाओ और प्रसो के कारण उपन सरीर की कमजोरी को भी दूर करता है दोस्तों इस तवा के कंटेंट पर ध्यान दे तो यहदवा कुल चार बायोकेमिक मेर्सिन, कलकेरिया फास 3X, कलकेरिया फ्लोर 3X, काली फास 3X और मेप फास 3X को मिला कर बनाई जाती है इस दवा के डो जो रुपियों की बात करें तो यह दवा बड़ों में चार गोली की मात्रा में दिन भर में तीन से चार बार और अन्य सम्वंधित लच्छोडों में बच्चों को इसकी आधी मात्रा में लेने की सलाह दी जाती है। अन्लाइन प्लेट फार्म आन्लाइन इस्टोर्स पर आसाने से मिल जाएगे। तो दोस्तों यह था होम्योपैथिक मेशिन बायो कंबिनेशन 26 इजी पार्टुरीशन इस तवा से होने वाले लाब इसके डोज और उप्योग से जुड़ी बाते हैं। के माध्यम से हम तक जरूर पहुचाएं। वीडियो को लाइक करें। अपने घर परिवार, अपने हित्मित्र, अपने फ्रेंड सरकिल में वीडियो को सेयर करें। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले। दोस्तों आप हमसे सोचल मीडिया के माध्यम से भी जोड़ सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों होम्यो पैथी किलाच और इससे जुड़ी समस्त जानकारियों के लिए आप हमारे दूसरे चैनल डाक्टर रतनेश कुमार सिंपर जरूर विजिट करें। और चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। जो भी पस्वालक भाई इस वीडियो को देख रहे हैं वे हमारे एकन चैनल बेटनरी होम्यो पैथी जहां पर पसों के होम्यो पैथी किलाच से समस्त जानकारी आपकी अपनी भासा हिंदी में सहजो सरन रूप में दी जाती है उस चैनल पर भी जरूर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा सपोर्ट करें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी नए टापिक के साथ। अब तक के नमस्कार जैन।